अस्सलाम वालेकुम। हमारा कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है और contract के अंदर हमने जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट्स को मुख्तलिफ़ कॉन्ट्रैक्ट्स देखे थे जो contract act में दिए हुए थे, जैसा कि हमने कहा कि एक contract जब वॉइडेबल और वॉइड और उसको देखने के बाद हमने ये चीज़ें देखी थी कि जो सबसे पहली चीज़ देखी थी हमने वो देखी थी कंटिंजेंट contract, और आज हम देख रहे हैं indemnity एंड guarantee. ये भी एक किस्म का contract है और indemnity और guarantee किस तरह कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ indemnity, और कौन से होते हैं कॉन्ट्रैक्ट्स ऑफ guarantee. तो आज हम उन दोनों चीज़ों को देखेंगे, कौन लाइबल होगा, कौन क्या कर सकता है, वो इंशाल्लाह देखेंगे। चले हम स्टार्ट।
सर ये एक किस्म की फिर टाइप हुई ना कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ indemnity,
हाँ, टाइप बिल्कुल ऐसा ही है indemnity. जैसे हमने कंटिंजेंट contract देखा, अभी कल कोई बच्चा मुझे मैसेज कर रहा था व्हाट्सएप पे और उस पे फेसबुक पे या गालबन उस पे यूट्यूब पे कि सर आपने ये कहाँ से लिया और किस केस लॉ में ये टाइप्स दिए हुए हैं।
वो भी एक टाइप है। हम्म
तो मैं उसको रिप्लाई तो नहीं कर पाया, लेकिन देखिए जो चीज़ खुद contract act में दी हुई है वो केस लॉ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
हम्म
इसके अंदर आपको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ indemnity दिया हुआ है, तो that is type of contract ना।
जी सर, जी सर, बिल्कुल।
फिर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ indemnity दिया हुआ है, फिर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee दिया हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट दिया हुआ है और एजेंसी का दिया हुआ है। तो ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, ठीक है।
हम्म उनकी enforceability and duties and liabilities जो कॉन्ट्रैक्ट पार्टीज जो contract हैं, हाँ जी, वो डिफरेंट है।
तो इसलिए आपको जहाँ law कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज है ना एक्चुअली उसके अंदर, हाँ देखिए एक सिंपल contract की डेफिनेशन आपने देख ली, कल आपने देखा है कंटिंजेंट सिंपल नहीं था, उसके अंदर कुछ शर्त थी, कुछ इवेंट की हैपनिंग not happening थी, ठीक है, या किसी इम्पॉसिबल एक्ट की बात की थी या टाइम फ्रेम की बात की थी, बट इवेंट था उसके अंदर।
जी सर। हम्म हम्म
आज हम देख रहे हैं कि किसी को नुकसान से बचाने के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है तो <coughs> तो वो कैसे होता है और किस तरह होता है।
पानी ला
ये पड़ा है यहाँ पे, एक मैं ले लेता हूँ। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे कि contract क्या होता है, कंडक्ट। अब indemnity जो होती है ये इंडेमनीफाई करना है। इंडेमनीफाई करना क्या होता है?
यानी कि कंपनसेट करना, अगर कोई लॉस हैपेंड हो जाता है तो उसको कंपनसेट कर दिया जाए।
शाबाश, हाँ, उसको
एक indemnity होल्डर होगा,
उसको सेव करना है ना एक्चुअली।
हाँ जी, उसकी उसके लॉस को।
<clears throat> अब देखिए, हाँ अब देखिए उसके लॉस को डेफिनेटली। तो indemnity किसको कहते हैं ये अब हम 124 में देखते हैं। Save the other, simple सी बात कहता है a contract by which one party promises to save the other From loss caused to him.
okay
Contract ये है कि तुम ये काम करो, नुकसान तुम्हारा अगर होता है तो मैं दूंगा, ठीक है, to him by the conduct of the promiser himself, ठीक है, प्रोमिसर के अपने कॉन्डक्ट की वजह से अगर उसको नुकसान होता है तो मैं भरूंगा, or by the conduct of any other person, या किसी और की वजह से नुकसान होता है तो मैं भरूंगा, उसको तुम्हें सेव करो।
ठीक है सर। इसकी ये indemnity होल्डर प्रोमिसर होगा।
प्रोमिसर है ना, प्रोमिजी के साथ हो रहा है ना, contract ऑफ indemnity, इसको कहते is called a indemnity.
जी सर। contract of
जैसे कि A contracts to indemnify B, A contract ये करता है कि मैं तुम्हें बचाऊंगा against the consequences of any proceedings, जो तुम्हारे खिलाफ कोई भी केसेस चलेंगे, which C may take against B, ठीक है, जो सी तुम्हारे खिलाफ कर सकता है in respect of certain sum of दो सौ रुपये इसके बारे में, तो मैं उससे तुम्हें बचाऊंगा, इंडेमनीफाई करूंगा।
hmm हम्म इंडेमनीफाई कर
तो this is a contract of indemnity.
indemnity
अब वो कहता है राइट ऑफ indemnity होल्डर, जिसको कहा गया उसका राइट्स क्या है। तो सिंपल सी बात है, अगर उसको कोई डैमेजेस होते हैं तो उसको कंपेल करेगा कि मुझे दो indemnity, जो इंडेमनीफाई करो मुझे, ठीक है, और all cost which may be compelled to pay in such suits, कोई सूट करने पे या कितने पे मुझे पैसे लगे वो भी मुझे दो, ठीक है, उसको कंपेल किया जाएगा। और all sums which he may be paid under the terms of any compromise of any such suit, और अगर उसमें कोई उसको और सम्स देने पड़े हैं तो वो भी किससे रिकवर किए जाएंगे, फ्रॉम the promiser.
Indemnity indemnity fire है ना वो।
हाँ, वो इंडेमनिफायर है ना, एक्चुअली उसने इंडेमनीफाई करना है ना, वो indemnity होल्डर है, उसको किया गया है ना, ठीक है।
हाँ, और जिस जिसको सेव किया जा रहा है वो
तो वहां पे क्या होगा, इसको क्या कहते हैं, अपने कॉन्डक्ट से अगर उसको नुकसान हो या किसी तीसरे के, वो मेरे साथ ये प्रॉमिस कर रहा है कि मैं तुम्हें नुकसान से बचाऊंगा, तो ऐसी सूरत में वो उसकी तलाफी भी करेगा।
ठीक।
यहां तक सिर्फ क्या था, contract ऑफ indemnity.
indemnity
अब है contract ऑफ guarantee, ठीक है। ये सारे रोज देखते हैं, हमारे यहाँ मेजोरिटी जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो guarantee कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो guarantee कॉन्ट्रैक्ट्स कौन से होते हैं, इसके अंदर तीन पार्टी शामिल होती हैं। कौन कौन सी, एक प्रिंसिपल डेटर, एक क्रेडिटर।
प्रिंसिपल डेटर
डेटर और क्रेडिटर तो पहले ही होते हैं ना, जो दे रहा है और जो ले रहा है, ठीक है, देने वाला क्रेडिटर, लेने वाला डेटर।
जी
अब इसके अंदर तीसरी पार्टी होती है श्योरिटी, जो उन दोनों के दरमियान आ जाता है कि उसको अगर नुकसान हुआ तो मैं पे करूंगा उसकी जगह।
श्योरिटी
ये क्या है, गारंटर, guarantee है, इसको क्या कहते हैं, guarantee, ठीक है। तो <laughs> इसके अंदर श्योरिटी अब इसके अंदर श्योरिटी अब डिफाइन कर रहा है 126 के अंदर। नहीं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee किसको कहते हैं? कहते हैं is a contract to perform the promise और discharge a liability of a third person in case of his default. ठीक है, ये कौन भरेगा? तीसरा शख्स, उसके डिफॉल्ट की वजह से। ठीक है, वहां पे दो ही पार्टीज थी indemnity में,
प्रोमिसर ही उसको इंडेमनीफाई कर सकता है, यहाँ पर श्योरिटी है।
हाँ श्योरिटी, इसमें तीसरी पार्टी भी मौजूद है।
यस
तो ये ये indemnity जो है ना, इसमें और guarantee में हम थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाते हैं, इस वजह से मैं चीज़ें बता रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, आगे जी the person who gives the guarantee, अब ये श्योरिटी की डेफिनेशन बता रहा है, मैंने इसको सिर्फ लिखा give the guarantee is called Surety.
जी सर। surety surety.
करे, और प्रिंसिपल डेटर कौन होता? Whose default the guarantee is given.
अच्छा, जिसके डिफॉल्ट की guarantee दी जा रही है,
हाँ, वो प्रिंसिपल डेटर है,
whose default the guarantee is given, to whom guarantee is given is creditor.
हाँ Creditor, जिसको guarantee दी जा रही है is called creditor.
Yes sir.
ठीक है, जो guarantee दे रहा है वो श्योरिटी है, जिसके डिफॉल्ट पे दे रहा है वो प्रिंसिपल डेटर है,
हम्म हम्म जी सर।
और जिसको दे रहा है
To whom guarantee is given that is creditor.
That is creditor. तो ये थो-, तीनों लफ्ज समझ आ जाए तो बात खत्म हो जाती है।
Okay sir.
Contract of guarantee को बहुत बड़ी बला का नाम नहीं है।
Person giving guarantee is surety and to whose default guarantee is given debtor, and uh, to whom guarantee is given is creditor.
Surety is called principal debtor, हाँ given is called Creditor. शाबाश, this is the contract of guarantee and these are three parties.
Guarantee. Okay sir.
ठीक है, अब नेक्स्ट है इस, अब इसके अंदर वो क्या कंसिडरेशन होगी उनके दरमियान, क्या श्योरिटीज की लाइबिलिटीज होंगी, कब डेटर्स की प्रिंसिपल डेटर डिस्चार्ज होगा, कब जो उसकी श्योरिटी लाइबिलिटी डिस्चार्ज होगी, क्या क्या होगा, ये सारी आगे सिचुएशन है जिसको मैं पढ़ के सुनाता रहता हूँ आपको।
126.
ठीक है, क्या है consideration of guarantee, anything done, ठीक है, or any promise made.
Anything done in okay. Anything done?
Consideration का तो पता है ना, समझ गए हो आप।
Yes sir. Yes.
ठीक है, for the benefit of principal debtor, principal debtor के फायदे के लिए दी जा रही ना guarantee, कि whose default guarantee is given. ठीक है, is called may be sufficient consideration to the surety for giving the guarantee. ठीक है, उसको कहता है तुम इससे भी तो कोई कंसिडरेशन देनी है ना कि तुम उसकी guarantee क्यों दो, तो उसके लिए सफिशिएंट है। ठीक है, ये sales and deliver goods to be, C afterward request A to forbear to sue B for the debt for a year, रुके रहना एक साल तक, ठीक है।
एक साल के लिए, ठीक।
A promises that if he does so, अगर ये करेगा तो C will pay them in default of payment by B, उसका सी पे करेगा बी की जगह।
हम्म। अगर बी डिफॉल्ट करता है।
A agree to forbear as requested, वो एग्री करता है, उससे मना रहेगा, नहीं करेगा suit. This is sufficient consideration for C's promise.
हम्म।
ठीक है, समझ आ गई कि नहीं आई जी?
जी सर।
नेक्स्ट आपका है श्योरिटीज लाइबिलिटी। उसकी ऐसे ही लाइबिलिटी है जैसे प्रिंसिपल डेटर की है, सारी लाइबिलिटी जैसे कि प्रिंसिपल डेटर की लाइबिलिटी वैसी ही श्योरिटी की लाइबिलिटी है।
हम्म।
ठीक है, अब ये दरमियान में से ये शख्स जो है इसने लेने हैं दोनों से ही। अब ये बरी जिम्मा हो गया, इसने अगर ये भागता है तो पकड़ेगा वो इसको, ठीक है, जैसे इसको पकड़ना था वो इसको पकड़ेगा, ठीक है, श्योरिटी को।
श्योरिटी को। श्योरिटी को।
बात खत्म होगी। कॉन्टिन्यूइंग guarantee, guarantee कब तक चलेगी? Guarantee which extend to a series of transaction is called a continuing guarantee. वो कहते हैं जनाब ये भी दे दो, इसकी भी guarantee, ये भी कर दो, ये भी guarantee, तो जब जिस हद तक वो देता गया उस वक्त तक वो कंटिन्यू guarantee है। ठीक है, आगे समझ। रेवोकेशन ऑफ कंटिन्यू guarantee, उसने कहा जनाब बस ये तीन चार काम कर लिए, यहाँ तक है, इसके बाद करोगे तो उसकी मैं guarantee नहीं देता, वो रिवोक कर ली। ठीक है,
अगर श्योरिटी अपनी guarantee रिवोक कर ले,
हाँ, मतलब कंटिन्यू guarantee को वापस कर सकता है, मैं सिर्फ इस हद तक लायबल हूँ, बाकियों के हद तक मैं नहीं रहूँगा। कहता है continuing guarantee may at any time be revoked by the surety as to future transaction, तो पिछली की हद तक तो मैं हूँ,
बट फ्यूचर में मैं नहीं कंटिन्यू करूँ।
बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, 131 revocation of continuing guarantee by surety's death,
हम्म, तो फिर तो ऑटोमेटिकली हो जाएगी रिवोक।
खत्म हो। ठीक है, लैब
यानी श्योरिटी इटसेल्फ भी guarantee को रिवोक कर सकती है एंड ऑन डेथ।
डेथ भी हो सकती है। Liability of two person primarily liable not affected by arrangement between them that one shall be surety on others default.
अच्छा। हम्म।
ठीक है, अब श्योरिटी एक से ज़्यादा है टू पर्सन्स की, तो फिर क्या होगा, where two person contract with a third person to undertake a certain liability and also contract with each other, और फिर आपस में भी कर लेते हैं,
हम्म।
उनके साथ तो कर लेते हैं, आपस में भी कर लेते हैं। With each other at one of them shall be liable only on the default of the other, उसके डिफॉल्ट पे हम लायबल हैं।
हम्म।
ठीक है, the third person not giving being a party to such contract, the liability of each of such two person to the third person under the first contract is not affected by the existence of second contract. Definitely वो तो contract किया ही इस सूरत में अगर ये डिफॉल्ट होता है तो। तो पहला contract
अगर वो कोई another contract with another body कर लेता है तो श्योरिटी लाइबल नहीं होगी।
मैंने वही कर रहा हूं, तो वो पहले वाला contract इससे लायबल नहीं होगा, मतलब इससे इफेक्ट नहीं होगा।
हम्म।
कहते A and B make a joint and several promissory note to C, ये छोड़ो उस बात को, बस इस बात की समझ आ गई, ये ज़्यादा घुमा देगा आपको। एक सौ तैंतीस कहता है discharge of surety by variance in terms of contract,
okay, अगर टर्म्स वेरी कर दी हैं उन्होंने श्योरिटी लाइबल जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग टर्म्स एंड थी इन कॉन्ट्रैक्ट, श्योरिटी वहां तक लाइबल।
तो फिर वो उस हद तक है जो पहली थी, हाँ वहां तक है, सबसीक्वेंट के लिए नहीं है, डिस्चार्ज है सबसीक्वेंट,
अगर वेरिएशन सब्सिक्वेंट वेरिएशन अगर आप टर्म्स में करते हैं, ओके सर।
हाँ फिर डिस्चार्ज हो जाएगी श्योरिटी उसकी, ठीक है। ये एक सौ तैतीस है। चौंतीस, discharge of surety by release और डिस्चार्ज ऑफ प्रिंसिपल डेटर, जब यही खत्म हो गया तो फिर ये तो ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज हो गया,
हाँ ये जी, वो ट्रांजैक्शन अगर कंप्लीट हो गई तो फिर ये श्योरिटी भी जो है ना डिस्चार्ज हो जाएगी।
बात ही खत्म हो गई, ठीक है। एक सौ पैंतीस, discharge surety when creditor compounds with,
अच्छा, वो उससे आप सुलह कर लेता है।
सुलह कर लेता है, gives time to or agrees not to sue principal debtor,
okay sir, वो एग्री कर लेता है कि I am not going to sue against you, so surety is discharge.
हाँ बात खत्म, Discharge. एक सौ छत्तीस, surety not discharge when agreement made with third person to give time to principal debtor, हाँ अगर सिर्फ टाइम दिया तो फिर डिस्चार्ज नहीं हुई। उसने कहा चल ठीक है तुम्हें दस दिन का टाइम देता हूँ,
डेफिनेटली अगर उसने टाइम एक्सटेंड किया तो श्योरिटी डिस्चार्ज।
छोटी डिस्चार्ज नहीं होगी। याद रखना ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको प्रपोजिशन टाइप क्वेश्चन बना के देता है ना, वो इसी बातों को गौर नजर रखता है।
जी एग्जैक्टली सर। हाँ सर, वो माइंड में नहीं आती क्योंकि हमने इनको ऐसे ही फॉर ग्रांटेड पढ़ा होता है।
हाँ इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर तो उसने एग्री कर लिया कि वो सू नहीं करेगा, फिर time दिया तो फिर शायद क्या होगी, डिस्चार्ज।
Then surety डिस्चार्ज नहीं होगी।
लेकिन अगर उसने सिर्फ टाइम दिया है और एग्री नहीं किया, कंपाउंड नहीं किया, वहां पे कंपाउंड करके एग्री करा है और फिर हुआ है, टाइम दिया है, यहाँ पे कंपाउंड कंपाउंडेबिलिटी नहीं है, यहाँ पे सिर्फ टाइम दिया गया है, तो फिर डिस्चार्ज नहीं है, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म एक्सटेंशन ऑफ टाइम है।
और एक सौ छत्तीस पैंतीस में था कि surety when agreement made with the third person to give time, ठीक है, तो वो वाली बात है।
सर ये किस में है? एक्सटेंशन ऑफ छत्तीस, ठीक है सर। हम्म
और छत्तीस में टाइम वाली बात दी है लेकिन उसमें कंपाउंड नहीं हुआ, ठीक है, तो फिर श्योरिटी डिस्चार्ज नहीं होगी।
नहीं, कंपाउंड नहीं, नहीं हो।
Creditor forbearance to sue does not discharge surety, अब ये भी उसने कह दिया अगर उसका नहीं हुआ और उसने पता I think so, please check it.
Is there anybody?
अच्छा, mere forbearance on the part of creditor to sue the principal debtor,
Ji sir.
मतलब उसने उसको मना कर दिया कि मैं केस नहीं करूंगा तो इट सेल्फ नहीं होगा, ठीक है।
हम्म। सॉरी सर, दोबारा से बता दें वो क्या है।
Mere forbearance on the part of the creditor to sue the principal debtor or to enforce any other remedy against him does not, in the absence of any provision in the guarantee to the contrary, discharge the surety.
hmm. hmm.
वो कह रहा है मैं सू नहीं करूंगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि श्योरिटी डिस्चार्ज होगी।
हाँ।
हाँ, वो कहे जनाब ठीक है श्योरिटी डिस्चार्ज, अगर तो लिख दिया गया कि ऐसा कुछ है तो फिर श्योरिटी डिस्चार्ज होगी, अगर वो कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं तो फिर भी श्योरिटी डिस्चार्ज होगी। लेकिन मेर ये भी कह देना कि मैं इसके साथ दावा नहीं करूंगा, जैसे पीछे उसने कहा मेरे टाइम दे देना भी श्योरिटी डिस्चार्ज नहीं होगी, और मेरे टाइम दे देने से भी श्योरिटी डिस्चार्ज नहीं होगी, और मेरे ये कह देना कि मैं सूट नहीं करूंगा तो फिर भी श्योरिटी डिस्चार्ज नहीं होगी।
हम्म। नहीं होगी। अच्छा सर, जहाँ पे श्योरिटी डिस्चार्ज हो रही है, जहाँ पर वो कह रहा है मैं सू नहीं करूँगा, वहाँ पर कंपाउंड करके ये बात है, यानी कि- और ये ऑरल या रिटन।
हाँ, वहाँ कंपाउंडेबिलिटी है, हाँ जिसी तरह भी हो सकता है, क्योंकि जब लिखा हुआ contract है तो फिर हो सकता है ये भी लिखा हुआ हो।
हम्म।
और release of one co surety doesn't discharge other. अब को श्योरिटीज भी हो सकती है, आपने भी मैंने भी। वो कहता है जनाब ठीक है इसके हद तक आपको डिस्चार्ज, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी डिस्चार्ज कर दिया। एक श्योरिटी डिस्चार्ज हुई, दूसरी डिस्चार्ज नहीं हुई।
नहीं।
कहता है where there are co sureties are, are released by the creditor of one of them does not discharge others, neither does it free the surety so released from the his responsibility on the <coughs> other surety. अब उसको रिलीज किया तो ये नहीं है कि उसकी हद तक रिलीज होगा, उस वो ये तो नहीं कि उसका सारा भी वो होगा।
हम्म। जो अगली श्योरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो रिलीज।
हाँ, सॉरी, नहीं ठीक है।
सर एसी बंद कर दो।
अच्छा, next, discharge of surety by creditors act, ठीक है, or omission impairing surety's eventual कर दे बंद,
हम्म। बाहर से
इधर से कर दे।
ये
अच्छा, <clears throat> बात यह है कि वो कह रहा है कि discharge of surety by creditors act or omission impairing surety's eventual remedy.
ji sir. हम्म।
कह रहा है if the creditor does any act which is inconsistent with the rights of surety, ऐसा कोई एक्ट करे जो inconsistent with the rights of surety हो, or omit to do any act which is his duty to surety requires him, या कुछ ऐसा उसने करना था वो नहीं किया जो श्योरिटी के लिए ज़रूरी था, And the eventual remedy of surety himself against the principal debtor is thereby impaired, the surety is discharged.
हम्म। right.
ठीक है,
यानी कि ये जो क्रेडिटर का कंडक्ट है, जो कि उसकी लाइबिलिटीज हैं या जो उसे करना चाहिए विद the surety, अगर वो नहीं करता तो श्योरिटी डिस्चार्ज है।
हाँ वो नहीं करता तो फिर भी क्या होगा, डिस्चार्ज हो जाएंगे। आगे rights of surety on payment of performance, उसने राइट क्या है जब परफॉर्म कर दिया। When where a guarantee debt has been due, become due, or default of the principal debtor to perform a guaranteed duty has taken place. <clears throat> उसने अपनी ड्यूटी पूरी कर दी, इसने डिफॉल्ट कर दिया, इसने अपनी ड्यूटी पूरी कर दी, फिर क्या होगा? The surety upon payment or performance of all that he is liable for is invested with all the rights which a creditor had against the principal debtor. तो फिर ये क्रेडिटर और ये डेटर हो जाएगा,
क्योंकि श्योरिटी ने तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे कर दी,
पूरी कर दी। अब इस ये कर्जदार, ये देने वाला और ये, ये लेने वाला हो गया, ठीक है ना। इस, इसका काम तो इसने कर दिया,
लेकिन सर आप प्रिंसिपल डेटर और श्योरिटी का आपस में रह रह गया ना।
हाँ, तो अब ये क्रेडिटर हो गया, ये डेटर हो गया, ठीक है, आगे समझ।
जी सर, बिल्कुल ऐसे ही। Yes
Next, right of surety on payment. अच्छा, four, four, one four one, surety's right to benefit of creditor securities. A surety is entitled to the benefit of every security which the creditors has against the principal debtor.
बिल्कुल।
हर उस श्योरिटी, हर वो सिक्योरिटी उसके लिए आ गई जो डेटर रखता था वो अब श्योरिटी रखता है, ठीक है।
जी sir.
At the time when the contract of suretyship is entered into, whether the surety knows of the existence of the security or not, क्या वो जानता था या नहीं जानता था, लेकिन अब वो सारा वही है उसके लिए। If the creditor lo-, losses without the consent of surety parts with such security, the surety is discharged to extent of the value of the security. उस वैल्यू हद तक वो डिस्चार्ज होगा, अदरवाइज वो नहीं, ठीक है। और 142, guarantee obtained by misrepresentation is valid. Guarantee misrepresentation करके लिए तो वो इनवैलिड है, वो guarantee है ही नहीं, ठीक है। Guarantee obtained by concealment invalid, ठीक, कंसीलमेंट के जरिए भी है तो वो भी guarantee क्या है। Guarantee on contract that creditor shall not act on it until co-surety joins. अगर वो कहता है तब तक वो नहीं करेगा जब तक दूसरा ना आ जाए। कहता है where a person gives a guarantee upon a contract that the creditor shall not act upon it until another person has joined it in it as co-surety, the guarantee is not valid if that other person does not join.
अच्छा सर, ये जब कंसीलमेंट है या फ्रॉड अगर या कंसीलमेंट है।
हाँ, वो हाँ, ये दोनों इनवैलिड है, guarantee है ही नहीं
इन तो फिर यानी contract ये फिर गारंटी
उनके दोनों के दरमियान में है, लेकिन ये लायबल फिर नहीं है।
ये लायबल श्योरिटी।
ठीक है, इसी तरह जैसे वो कह रहा है कि अगर 144 में कि अगर contract के अंदर ये लिख दिया जाए, जी क्या कह रहे हैं,
सर ये जब सर जब contract ही contract ऑफ guarantee है तो फिर जब तक श्योरिटी बीच में नहीं है तो फिर ये contract ऑफ guarantee तो हुआ ना।
हम्म, हाँ guarantee नहीं है, contract तो है,
contract तो फिर contract है बट contract ऑफ guarantee है।
है पर guarantee नहीं। हाँ, लेकिन मिसरिप्रेजेंटेशन आता है कि वो फिर इनवैलिड या उसको हम वॉइडेबल की तरफ ले जाते हैं।
अच्छा, इनवैलिड अभी।
हाँ इनवैलिड है ना।
अच्छा, दैट में बी वैलिड और
मिसरिप्रेजेंटेशन एक्चुअली फ्री कंसेंट का हिस्सा था, आपने पढ़ा था,
यस, और अगर वो इंप्रेशन रिमूव कर दिया जाए तो वो वैलिड हो सकता है।
तो देन वैलिड है, वैलिड contract वैलिड हो सकता है अगर, हाँ अगर तो इंप्रेशन रिमूव हो गया तो फिर तो वैलिड हो गया, अगर सस्टेन कर गया तो इनवैलिड, वो contract वाइड हो गया।
वॉइड वॉइडेबल हुआ ना फिर ये इनवैलिड वॉइड हो गया।
ठीक है, और अगली 144 कह रहा है कि guarantee on contract that creditor shall not act on, मतलब guarantee वो दे रहा है लेकिन उस सूरत में कि दूसरा आके ज्वाइन करेगा को श्योरिटी, अगर को श्योरिटी नहीं आता तो फिर भी ये contract इनवैलिड है।
वो श्योरिटी ठीक इनवैलिड ठीक है सर।
ठीक है, और implied promise to indemnify surety, surety को इंडेमनीफाई करना ये इम्प्लाइड प्रॉमिस होता है।
हम्म हम्म
ये ना कहे कि जनाब मैं तो सिर्फ guarantee इन्हों कैसी दे, अब मैं ये भाग गया तो अब मैं इसको क्यों दूं, तो ये इम्प्लाइड कंसेंट होती है।
श्योरिटी की
डेफिनेटली श्योरिटी को इंडेमनीफाई करना तो उसी का काम है ना, किसका, डेटर का।
जी सर, प्रिंसिपल
ठीक है, कहता है in every contract of guarantee there is an implied promise by the principal debtor to indemnify the surety,
got it.
and the surety is entitled to recover from the principal debtor whatever sum has been rightfully paid under the guarantee, but no sum which he is paid wrongfully. Wrongfully नहीं, हाँ बोल।
Okay, जो राइटफुली ड्यूटीज लाइबिलिटीज है वो सब रिकवर करें,
Co-surety liable to contribute equally, अगर को-श्योरिटी है तो फिर इक्वली लायबल है।
वो इक्वली कंट्रीब्यूट करें,
ठीक है, और liability of co-surety bound in different sums, ये भी हो सकते हैं। मतलब वो कहे कि लाख लाख की हद तक ये है, पचास हज़ार के हद तक ये है, तो वो भी हो सकता है।
यानी वो स्पेसिफाई कर देते।
तो ये आपका था contract of indemnity and guarantee. Hope so समझ आया होगा। Thank you very much.